नमस्कार दोस्तों तो CEO ने कुछ बड़े अनाउंसमेंट किए हैं, रिजल्ट के बाद कुछ बड़ी बड़ी बातें की हैं, वो सब डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। देखिए, बड़े अनाउंसमेंट रिन्यूएबल में किए हैं, सारे के सारे जो अनाउंसमेंट है उनके रिन्यूएबल के रिगार्डिंग है, वो भी 12 टू 24 मंथ्स के अंदर है, और वो शो करता है कि स्टॉक अब यहाँ से फिर से डबल होने के लिए तैयार हो जाएगा अगले 12 टू 24 मंथ्स के अंदर अंदर। क्यों कह रहा हूँ, देखिए उन्होंने कहा कि हमारे जो ऑपरेशनल परफॉर्मेंस है वो बेटर होती जा रही है और 17 क्वार्टर हो गए हैं वो लगातार प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाई जा रही है, बढ़ाई जा रही है और इससे उनको फायदा होने वाला है। और आने वाले टाइम में वो क्या कह रहे हैं, हमारी cost effective clean and green energy हमारे लिए और इंडिया के लिए बहुत बड़ा सोर्स ऑफ इनकम बन के आगे के सामने आएगी। और ये वो किस लिए कह रहे हैं, देखिए उनके रीजंस है। देखिए अभी जो उनकी कैपेसिटी है वो 4.2 गीगावाट्स है रिन्यूएबल की, बट उन्होंने दो एंटिटी बनाई है। एक एंटिटी TATA POWER रिन्यूएबल जिसका सबको पता है, जिसमें उन्होंने थोड़ी हिस्सेदारी भी बेची थी, दूसरा है TATA POWER सोलर। दोनों के अंदर करीबन साढ़े चार, साढ़े चार, एक के अंदर 4.7 गीगावाट, दूसरे के अंदर 4.1 गीगावाट कैपेसिटी बढ़ने वाली है twelve to twenty four months में। और ये कैपेसिटी जिस दिन बढ़ेगी, देखिए आज रिन्यूएबल से इनका प्रॉफिट पर क्वार्टर करीबन करीबन 200 से 300 करोड़ का है। वो प्रॉफिटेबिलिटी अगर टू एक्स को तो कितना हो जाएगी, 1000 करोड़ तो सिर्फ रिन्यूएबल से कमा रहे होंगे उस टाइम पे वो। तो 2 साल तो आपको वेट करना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। देखिए कल थोड़ा बहुत गिर सकती है मार्केट, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मार्केट के साथ अलावा TATA POWER कल थोड़ा बहुत गिर सकता है और यहाँ से 10-15% करेक्शन आ सकता है, क्योंकि रिन्यूएबल का भी इनका पोर्शन सिर्फ 39% है, तब ये 60 से 70% हो जाएगा। याद रखिएगा नॉन रिन्यूएबल भी बढ़ेगा, रिन्यूएबल भी बढ़ेगा, तो 60% के अराउंड नाम आपका रिन्यूएबल हो जाएगा और वहाँ प्रॉफिटेबिलिटी इनकी करीबन करीबन 2000 करोड़ के अराउंड आएगी अगले से 12 से 24 महीने के अंदर। पर उसकी बात कर रहा हूँ मैं आपको पर क्वार्टर। देखिए बाइंग सेलिंग रिकमेंडेशन नहीं, पर ये याद रखिए ये बहुत बढ़िया खबर है, बट हाँ लॉन्ग टर्म वालों के लिए, शॉर्ट टर्म वालों के नहीं। शॉर्ट टर्म वाले कल निकलेंगे, थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आएगी और वहाँ बाइंग की अपॉर्चुनिटी और बनेगी दोस्तों।